नमस्कार, मैं हूं आपके संग नित्यम मंत्र यंत्र तंत्र वास्तु के विशेष कार्यक्रम के साथ। जीवन में एक बार भी अगर देवी दुर्गा की कृपा हमारे ऊपर बन जाए तो जीवन में कभी भी किसी चीज की कमी नहीं रहती है। नवरात्रि एक ऐसा समय होता है जिस समय मां दुर्गा की कृपा पाना आसान होता है और जीवन में मां दुर्गा की कृपा अगर मिल गई तो जीवन की सारी समस्या छूमंतर हो जाती है। जीवन में अगर धन की कमी है, संतान की प्राप्ति नहीं हो रही है, बिजनेस नहीं चल रहा है या कोई अन्य समस्या हो, कोई भी समस्या देवी की कृपा से तुरंत ही खत्म हो जाती है। नवरात्रि एक ऐसा समय है जिस समय आप देवी की कृपा कुछ खास उपाय करके निश्चित रूप से प्राप्त कर सकते हैं और देवी की कृपा अगर एक बार मिल गई तो जीवन में आपको मुड़कर दिखना नहीं पड़ेगा। जीवन आपके लिए आसान हो जाएगा, सुलभ हो जाएगा। हमारे कई सारे ऐसे भक्त हैं जो नवरात्रि के नौ दिनों में तन मन से देवी की पूजा की और उनका जीवन बदल गया। आप भी अगर जीवन को बदलना चाहते हैं तो नवरात्रि में जो चीज मैं बता रहा हूं ये चीज आप एक बार करके देखिए, जीवन नहीं बदली तो फिर मुझे बताना। तो बने रहिए हमारे साथ, हम आपको एक एक करके बताते हैं कि नवरात्रि में कोई एक भी चीज अगर आप अपने घर लाते हैं तो किस तरह से धन बरसने लगता है। लेकिन इसके पहले अगर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो कृपया इसे सब्सक्राइब कर लें तथा बेल बटन को भी दबाएं ताकि नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। नवरात्रि के दिनों में माता की पूजा आराधना कर अपनी आंतरिक शक्तियों को जागृत किया जाता है। इन दिनों में साधकों के साधना का फल व्यर्थ नहीं जाता। माँ अपने भक्तों को उनकी साधना के अनुसार फल जरूर देती है। इन दिनों में दान पुण्य का भी बहुत ज्यादा महत्व कहा गया है। दुर्गा पूजा के साथ इन दिनों में तंत्र और मंत्र के कार्य भी किए जाते हैं। बिना मंत्र के कोई भी साधना अपूर्ण मानी जाती है। हिंदू धर्म में नवरात्र का खास महत्व होता है। माना जाता है कि नवरात्रि में जो कोई भी भक्त पूरे नौ दिन विधि विधान से मां दुर्गा के स्वरूपों की पूजा करता है उसकी हर मनोकामना पूर्ण होती है। नवरात्रि में मां दुर्गा के नौ अलग-अलग रूपों की पूजा की जाती है। शैलपुत्री, मां ब्रह्मचारिणी, चंद्रघंटा, कुष्मांडा, स्कंद माता, कात्यायनी, कालरात्रि, महागौरी और सिद्धिदात्री की पूजा अर्चना की जाती है। हर दिन हर देवी की पूजा, उनके मंत्र का जाप करने से जीवन में अनेक प्रकार की सफलता प्राप्त होती है। लेकिन हम आपको आज ऐसे कुछ उपाय बताने जा रहे हैं जिस उपाय को करने से निश्चित रूप से जीवन में धन की प्राप्ति होती है, जीवन में सफलता की प्राप्ति होती है। आपको नवरात्रि के दिनों में बस कुछ चीज आपको अपने घर लाना है और ला करके सबसे पहले देवी को अर्पित करना है। इसके बाद देखिए किस तरह से आपका जीवन बदलता है।
नवरात्रि में किसी भी दिन जो चीज मैं बता रहा हूं, ये चीज आपको अपने घर अवश्य लाना चाहिए। तांत्रिक ग्रंथों में कुछ बहुत ही साधारण लेकिन शक्तिशाली उपाय बताए गए हैं, जिन्हें करते ही असर दिखने लगता है। इन उपाय को आजमाकर आप भी सारी समस्याओं का समाधान पा सकते हैं, बशर्ते सच्चे मन से और पूरी श्रद्धा के साथ उपाय किए जाए। हम जानते हैं कि ऐसी कुछ चीज़ों के बारे में जिन्हें आप इस नवरात्रि पर अपने घर लाकर आप अपनी सारी समस्याओं से पीछा छुड़वा सकते हैं, जीवन को सुलभ बना सकते हैं। इसमें पहली चीज है कौड़ी। नवरात्रि में कौड़ी अपने घर अवश्य लाएं, क्योंकि कौड़ी में धन को आकर्षित करने की शक्ति होती है। मां लक्ष्मी और कौड़ी दोनों ही समुद्र मंथन से उत्पन्न हुई। आप सात कौड़ी घर लाएं और कौड़ी पर हल्दी छिड़क करके उनको पूजा स्थान पर रखें। अब इसे नवरात्रि में नौ दिनों तक आप पूजा स्थान पर ही रहने दें, या जितना दिन नवरात्रि बचा है उतना दिन आप उसको पूजा स्थान पर ही रहने दें। पूरे विधि विधान के साथ पूजा करें और मां भगवती से अपने घर में धन धान वृद्धि की प्रार्थना करें। इस विधि से माता रानी अत्यंत प्रसन्न होती है, घर में धन की कमी नहीं होती है और हमारा घर सभी संकटों से बची रहती है। नवरात्रि के नब्बे दिन कन्या पूजन के बाद इस कौड़ी को लाल कपड़े में बांध करके अपने धन रखने की जगह पर रख दें। कौड़ी को ताबीज की तरह धारण करने से भी बुरी नज़र और बुरी शक्ति से भी रक्षा होती है। तो अगर आपको लगता है कि आपको किसी की बुरी नज़र लग जाती है या बुरी शक्ति का प्रभाव आपके ऊपर है, तो आप इसे ताबीज में डाल करके धारण भी कर सकते हैं। अन्यथा अगर धन की प्राप्ति करना चाहते हैं तो जहां आप पैसे रखते हैं वहां पर इन कौड़ियों को रख दें। दूसरी चीज है दक्षिणावर्ती शंख। नवरात्र में दक्षिणावर्ती शंख घर में लाना बहुत ही ज्यादा शुभ माना जाता है। शास्त्रों के अनुसार पूरे विधि के साथ स्थापना और इनका पूजन करने से मां लक्ष्मी धन में दिन दुगुना रात चौगुना वृद्धि कर देती है। रातों रात आपके घर में चार गुना ज्यादा बरकत शुरू हो जाती है। माना है कि जहां दक्षिणावर्ती शंख होता है वहां नकारात्मक ऊर्जा भूल से भी घर के आसपास भी नहीं भटकता। घर के परिवार में प्यार और एकता बनी हुई रहती है और घर में कभी भी कोई भी शत्रु कुछ भी बिगाड़ नहीं पाता और दरिद्रता घर से कोसों ही दूर रहता है। इसलिए हर हिंदू के घर में दक्षिणावर्ती शंख तो होना ही चाहिए और नवरात्रि एक ऐसा समय है जिस समय आप दक्षिणावर्ती शंख को अपने घर ला सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा शुभ रहता है।
तीसरी चीज है गुड़हल का फूल। इसमें आपको कोई पैसा भी खर्च नहीं होता। गुड़हल फूल मां भगवती को बेहद प्रिय मानी जाती है, जो लाल रंग का होता है। नवरात्र में हर रोज माता रानी को गुड़हल का फूल आप अर्पित करें। गुड़हल फूल के अंकुरन भाग में भगवती का वास माना जाता है, इसलिए नवरात्रि में आप गुड़हल का फूल अपने घर ला करके देवी को हर रोज निश्चित रूप से अर्पित करें, जीवन आपका बदल जाएगा। सोलह श्रृंगार का सामान। नवरात्रि में एक दिन सोलह श्रृंगार का सामान घर आपको जरूर लाना चाहिए। इसे पूजा स्थल पर माता रानी के पास स्थापित कर देना चाहिए। इससे घर में कभी भी धन धान की कमी नहीं होती है। कमल का फूल भी बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण होता है। नवरात्रि के नौ दिनों में एक दिन भी कमल का फूल अपने घर अवश्य लाएं और फूल अगर आपको नहीं मिलता है तो तस्वीर भी ला करके घर में रख सकते हैं। जो कमल के फूल का तस्वीर होता है वो भी ला सकते हैं, लेकिन आमतौर पर ये फूल आपको मार्केट में मिल जाती है। इससे माता रानी अत्यंत प्रसन्न होती है और जब भी आप कमल का फूल देवी को अर्पित करते हैं तो घर में धन लक्ष्मी का आगमन होता है। लक्ष्मी सदा आपके घर में निवास करती है। इसलिए नवरात्रि में एक दिन आप कमल का फूल घर लाना ना भूलें। मोर का पंख ये भी काफी महत्वपूर्ण होता है। माता रानी अपने सरस्वती स्वरूप में मोर पर विराजती है। ऐसे में नवरात्रि में एक दिन घर पर मोर का पंख जरूर लाएं। इसे घर में पूजा स्थल पर रख दें। विद्या और धन की कमी आपके जीवन में नहीं होगी। एक जो सबसे महत्वपूर्ण बात है, ये नवरात्रि में आपको निश्चित रूप से करना चाहिए। घर में चांदी या सोने का सिक्का भी नवरात्र में खरीद करके आपको लाना चाहिए। इससे माता की विशेष कृपा होती है। वही अगर इस सिक्के पर गणेश जी या मां लक्ष्मी विराजे हो तो और भी ज्यादा लाभकारी होता है। ये सिक्के ला करके आप देवी को अर्पित करें। इसके बाद आप अपने इसे कैश बॉक्स में जहां पैसे रखते हैं वहां रख सकते हैं। इससे देवी प्रसन्न होकर आपकी हर इच्छा, धन की कामना भी पूर्ण करती है। कमल पर बैठी मां लक्ष्मी का तस्वीर। नवरात्र में घर में कमल पर बैठी मां लक्ष्मी का तस्वीर लाना भी बहुत ज्यादा शुभ होता है। अगर उनके हाथों से धन वर्षा हो रही हो तो यह और भी अच्छा माना जाता है। गरीबी आपके जीवन से मिट जाती है। लेकिन ध्यान रखें, अगर आपके घर में पहले से तस्वीर है तो आप तस्वीर ना लाएं। अगर नहीं है तो नवरात्रि में ऐसे मां लक्ष्मी की तस्वीर लाएं जो कमल पर बैठी हो और हाथ से, उनके हाथों से धन की वर्षा हो रही हो। इससे आपके जीवन में जो दरिद्रता है, गरीबी है, वो सदा के लिए मिट जाती है।
कलावा, नवरात्रि में कलावा यानी मौली खरीद कर घर लाना बेहद शुभ माना जाता है। शास्त्रों में कहा गया है कि कलावा बांधने से व्यक्ति को भगवान ब्रह्मा, विष्णु और महेश के साथ साथ देवी लक्ष्मी, पार्वती और मां सरस्वती की कृपा प्राप्त होती है। नवरात्रों में कलावे को देवी मां को समर्पित करने से हर मुराद पूरी होती है। कलावा बहुत छोटी चीज है लेकिन बहुत ही असरदार चीज है। आप इसे नवरात्रि में किसी भी दिन ला करके देवी को अर्पित करें और जब आप दीप जलाते हैं उसमें कलावे का ही प्रयोग करें, ये और भी ज़्यादा अति उत्तम होगा। नवरात्रि में किसी भी शुभ मुहूर्त में तुलसी के पौधे को घर लाकर अपने गमले में रोप दें। सुबह शाम इस पौधे के पास दीपक जलाएं और उन्हें जल से सींचें। इससे मां लक्ष्मी कृपा प्राप्त होती है और धन तथा परिवार संबंधी सभी समस्याओं का निवारण हो जाता है। लेकिन ध्यान रखें, कभी भी आप तुलसी के पत्ते को मां दुर्गा को अर्पित आपको नहीं करना चाहिए। भगवान शिव का अति प्रिय धतुरा मां काली की पूजा में भी काम आता है। नवरात्रि में धतूरे की जड़ को शुभ मुहूर्त में घर पर स्थापित कर मां काली के बीज मंत्र क्रीम क्रीम का जाप करें, आपकी सारी समस्या छू मंतर हो जाती है। नवरात्रि में किसी भी शुभ मुहूर्त में शंख पुष्पी का जड़ भी आप घर ला सकते हैं। इस जड़ को चांदी की डिब्बी में रख करके घर की तिजोरी या अलमारी में रख दें, कभी भी पैसों की कमी नहीं होगी। आप ध्यान रखें, ये उपाय आपको छोटा लगता हो लेकिन शास्त्रों में बताया गया है कि इन उपाय करने से लोगों की जीवन बदल जाती है, जीवन में कभी भी धन की कमी नहीं होती है। एक चीज और महत्वपूर्ण है, नवरात्रि में किसी भी दिन बर का पत्ता, जो बरगद होता है, बटवृक्ष होता है, उसका पत्ता आप ले आइए, उस पर ताजी हल्दी से स्वास्तिक बना करके घर के पूजा स्थल पर आप रख दीजिए। सारे काम आपके बनते चले जाते हैं। जो भी काम आप शुरुआत करेंगे, काम में कोई रुकावट नहीं आएगी, धन भी आने के रास्ते खुल जाते हैं। एक चीज जो महत्वपूर्ण है, अगर आपको मिल जाती है तो आप इसे अवश्य करें। काली हल्दी की गांठ अपने तिजोरी में सफेद कपड़ा में बांध करके रखिए। नवरात्रि में किसी भी दिन काली हल्दी की गांठ आपको मिल जाती है तो आप इसे लाइए और अपने पूजा घर में रखिए। इसके बाद पूजा करने के बाद इसे अपने पैसे या तिजोरी में रख दीजिए, कभी भी पीछे मुड़कर आपको देखना नहीं पड़ेगा।
चांदी का एक डिब्बी में नाग केसर और शहद भर करके आप उसे बंद करके तिजोरी में रख दीजिए। धन के साथ सुख और समृद्धि भी आती है। बहुत ही ज़्यादा शक्तिशाली उपाय है। नाग केसर आपको बहुत आसानी से मार्केट में मिल जाती है। आप नवरात्रि में इसे ले आइए, एक चांदी का डिब्बी भी खरीद लीजिए, उसमें नाग केसर और शहद भर करके अपनी तिजोरी में रख दीजिए और देखिए किस तरह से आपके जीवन में सुख भी आता है, सुख के साथ साथ समृद्धि की भी प्राप्ति होती है। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो कृपया इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें, फेसबुक पर फॉलो करें, अपने दोस्तों सगे संबंधियों के साथ भी शेयर करें ताकि वो भी इन उपाय को करके अपने जीवन को बदल सकते हैं, जीवन की जो तमाम समस्याएं हैं उसे भी दूर कर सकते हैं। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।